हेलो एवरीवन, आज की क्लास में ऑयल फिल्टरिंग मेथड्स के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सभी लोगों को जैसे कि स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, हम आज की इस क्लास में स्ट्रीमलाइन Filter मेथड के बारे में डिस्कस करेंगे। आपको स्ट्रीमलाइन Filter का ये पूरा डायग्राम आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। जैसे कि जो हमारी फिल्ट्रेशन की मेथड्स होती हैं, जैसे फिल्ट्रेशन ऑफ ट्रांसफार्मर ऑयल, तो इसकी डिफरेंट मेथड्स हैं, जैसे blotter filter method, streamline filter method, centrifugal filter method और अर्थ Filter मेथड। तो हम यहाँ पर इस क्लास में स्ट्रीमलाइन Filter मेथड के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सभी क्लियर है। ये हमारे जो भी इंसुलेटिंग ऑयल होता है या ट्रांसफार्मर ऑयल होता है, उसके शुद्धिकरण के लिए इन मेथड का उपयोग किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रही है ये स्ट्रीमलाइन Filter है। इसकी विशेषता यह होती है कि इसमें ऑयल को शुद्ध करने की पूरी प्रोसेस वैक्यूम या निर्वात में की जाती है, ठीक है। जो ऑयल को Filter करने की जो मेथड है, पूरी प्रोसेस है, ये पूरी प्रोसेस वैक्यूम में की जाती है, ठीक है। तो ये इसका एक, इसकी एक विशेषता है, ठीक है। तो I think सभी को ये कितनी चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये आपको ट्रांसफार्मर दिख रहा है, ये आप यहाँ पर देखेंगे तो ये आपको एक ट्रांसफार्मर दिखाई दे रहा है। ट्रांसफार्मर का इन, इन वॉल्व और आउटलेट वॉल्व दो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। जैसे कि ये आपका ये जो है ये ट्रांसफार्मर को यहाँ से ट्रांसफार्मर ऑयल फिल किया जाता है और यहाँ से अशुद्ध जो ट्रांसफार्मर ऑयल है वो, वो यहाँ से बाहर निकाला जाता है, उसको Filter किया जाता है और फिर उसके बाद में पूरी प्रोसेस के बाद फिर से ट्रांसफार्मर ऑयल को यहाँ से इनलेट कर दिया जाता है। तो ये यहाँ पर पूरी प्रोसेस होती है। ट्रांसफार्मर के आउटलेट वॉल में हम कुछ इस प्रकार से चीज़ों को जो हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं उनको फिट कर देते हैं। वह ट्रांसफार्मर से यहाँ पर ट्रांसफार्मर ऑयल को लिया जाता है, ट्रांसफार्मर ऑयल को ट्रांसफार्मर से या ऑयल टैंक से लिया जाता है और उसके बाद में पूरी फिल्टरिंग प्रोसेस की जाती है। आफ्टर that इस फिल्टरिंग प्रोसेस के बाद हम ये जो प्योरीफाइड जो हमारा ऑयल होता है, ट्रांसफार्मर ऑयल होता है, वो हम फिर से ट्रांसफार्मर के अंदर फिल कर देते हैं। तो इस मेथड को चलिए हम जानने की कोशिश करते हैं किस प्रकार से ये वर्क करता है। मैं फिर से आपको बता दूं कि ये जो इस मेथड की सबसे बड़ी विशेषता ये होती है कि ये पूरी फिल्ट्रेशन की जो प्रोसेस होती है ये वैक्यूम या निर्वात में की जाती है, ठीक है। इस मेथड में जो भी हमारा इम्प्योर ऑयल होता है, अशुद्ध ऑयल होता है या डर्टी ऑयल होता है, इसको हम यहाँ पर शुद्ध करने का काम करते हैं, Filter करने का काम करते हैं और इसके बाद इस पूरी प्रोसेस के बाद में हम ट्रांसफार्मर में ऑयल को पुनः फिल कर देते हैं। देखिए यहाँ से हमने ट्रांसफार्मर को ऑयल को लेते हैं, ठीक है। ये पाथ है, ये आपका यहाँ पर पाथ है, ठीक है, जहाँ से आपका ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर से बाहर लिया जाता है। ठीक है, इसके बाद में सबसे पहले जो हमारा इम्प्योर ऑयल है या अशुद्ध ऑयल या डर्टी ऑयल है, वो सबसे पहले हीटर चैम्बर में जाता है या हीटर टैंक में जाता है। यहाँ पर ट्रांसफार्मर को 60 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है, जिससे इसका मॉइस्चर रिमूव हो जाता है। तो मॉइस्चर रिमूव करने के लिए हम सबसे पहले ट्रांसफार्मर ऑयल को ट्रांसफार्मर से लेने के बाद में हम हीटर चैम्बर में भेजते हैं और यहाँ पर 60 डिग्री पर इसको 60 डिग्री टेम्परेचर पर इसको गर्म किया जाता है, जिससे इसका मॉइस्चर रिमूव हो जाता है। इसके बाद में इस रिमूव करने के बाद में जो हमारा मॉइस्चर है उसको रिमूव करने के बाद हम यहाँ से इसको जो हमारे Filter चैम्बर की ओर भेज देते हैं। ठीक है, Filter चैम्बर में भेजते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है, एक तो यहाँ पर आपको आयनिक रिएक्शन कॉलम दिखाई दे रहा है, ये आपका एज Filter दिखाई दे रहा है, ये आपका Filter चैम्बर दिखाई दे रहा है। पूरा Filter चैम्बर होता है जिसमें विभिन्न पैरेलल प्लेट्स आपको यहाँ पर लगी हुई रहती हैं। ये अलग-अलग बहुत सारी पैरेलल प्लेट्स लगी होती हैं, ठीक है, जो हमारे प्योरीफिकेशन के लिए प्योरीफिकेशन का काम करती हैं। ठीक है, इसमें multi multi stage degassing chamber भी आप इसको बोल सकते हैं, जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है, ये जो दिखाई दे रहा है चैम्बर, ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले हम इमर्सन हीटर में सिक्सटी डिग्री गर्म करने के बाद में हम उस ऑयल को मॉइस्चर दूर करने के बाद में हीटर चैम्बर ऑयल को Filter चैम्बर में भेजते हैं। इसके बाद में Filter चैम्बर में कई पैरेलल प्लेट्स लगी होती हैं, ठीक है, जो हमारे सॉलिड इम्प्योरिटी को रिमूव करती हैं। इस Filter चैम्बर में बहुत सारी आपकी पैरेलल प्लेट्स लगी होती हैं जो सॉलिड इम्प्योरिटी को रिमूव करने का काम करती हैं, हमारे ऑयल को शुद्ध करती हैं। और इसके बाद हम उस जो रिमूव किया गया इम्प्योरिटी है, सॉलिड इम्प्योरिटी है, उसको, उस ऑयल को हम अब कहाँ भेज देते हैं, वैक्यूम चैम्बर में हम उसको भेज देते हैं। ठीक है, वैक्यूम चैम्बर में चला जाता है। ठीक है, जिससे सारी बची हुई जितनी भी इम्प्योरिटी होती है तथा एयर की अशुद्धि हो या ठीक है, एयर की अशुद्धियाँ भी होती हैं, विभिन्न प्रकार की गैसेस होती हैं, उसको हम वैक्यूम चैम्बर में रिमूव करते हैं। ठीक है, यह प्रोसेस तब तक दोहराते हैं जब तक कि ऑयल पूरी तरह से शुद्ध ना हो जाए। ठीक है, जैसे ही हमारा ऑयल पूरी तरह से प्योर हो जाता है उसके बाद हम उसको पुनः यहाँ से ऑयल को ट्रांसफार्मर के अंदर फिल कर देते हैं। तो ये प्रोसेस हमारी कंटिन्यूस चलते रहती है जब तक कि हमारा ट्रांसफार्मर ऑयल पूरी तरह से प्योर नहीं हो जाता है तब तक हम इस प्रोसेस को करते रहते हैं। तो इस मेथड का नाम है स्ट्रीम लाइन Filter मेथड। ठीक है, स्ट्रीम लाइन Filter मेथड जो कि ट्रांसफार्मर ऑयल के फिल्ट्रेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ट्रांसफार्मर ऑयल के शुद्धिकरण के लिए इसका हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, I think ये मेथड सभी को क्लियर होगी। ओके, ये आपका ट्रांसफार्मर है, यहाँ पर आपका पंप लगा हुआ है। ठीक है, गियर पंप है आपका ये। ये हम ट्रांसफार्मर ऑयल को ट्रांसफार्मर टैंक से या ट्रांसफार्मर के टैंक से या ऑयल टैंक से हम इसको लेते हैं और इसके बाद में हीटर टैंक की ओर भेज देते हैं। हीटर टैंक सिक्सटी डिग्री तक उसको गर्म करने के बाद मॉइस्चर को रिमूव करने के बाद में ये Filter चैम्बर की ओर भेज देता है, ठीक है। Filter चैम्बर की ओर आयोनिक रिएक्शन कॉलम होते हैं जहाँ पर और भी आ, कुछ रिएक्शंस होती हैं जिससे गैस वगैरह को दूर किया जाता है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आपको मल्टी स्टेज डिगैसिंग चैम्बर या इसको हम Filter चैम्बर के नाम से जानते हैं, यहाँ पर हम ऑयल को भेज देते हैं जहाँ पर बहुत सारी पैरेलल प्लेट्स लगी होती हैं जो कि हमारे सॉलिड इम्प्योरिटी को दूर करती है। इसके पश्चात Filter चैम्बर के बाद हम उस ऑयल को, फिल्टर्ड ऑयल को हम वैक्यूम चैम्बर में भेज देते हैं जहाँ पर विभिन्न प्रकार की एयर इम्प्योरिटी को दूर किया जाता है। एयर इम्प्योरिटी से तात्पर्य है कि इसमें विभिन्न प्रकार की गैसेस मिली होती हैं, ठीक है, जिसको हम वैक्यूम चैम्बर में इसको रिमूव करते हैं। और इसके बाद में ऑयल को ये इस प्रोसेस को हम कंटिन्यू तब तक करते हैं जब तक कि हमारा ऑयल पूरी तरह से प्योर नहीं हो जाता है, ठीक है। और इसके बाद में कंप्लीट हम ट्रांसफार्मर में ऑयल को फिल कर देते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरी प्रोसेस है, ठीक है। चलिए, thank you.